इस वक्त अगर कहीं का तापमान गर्म है तो वो है आजमगड जी हाँ आजमगड की बात करें तो उत्तर प्रदेश के इस छेत्र में इस कदर की गर्मी बढ़ चुकी है कि चुनावी माहोल में आग लग गई है इस वक्त तो ऐसी रैलियां चल रही है आजमगड में कि सभी का ध्यान अगर कहीं है तो दिल्ली को छोड़ आजमगड पे है आजमगड में दो बंबर शेरों की लड़ाई है एक दिनेस लाल यादो निरहुआ तो दूसरे अखिलेश यादो अखिलेश यादो का तो ये पूरी तरह से नया है लेकिन भाई निरहुआ ने क्या छाप छूड़ी है दिन रात रैली कर रहे हैं दिन रात अपना प्रचार प्रशार कर रहे हैं इसमें अगर उनका कोई साथ दे रहा है तो वो कोई और नहीं दिनेस लाल यादो निरहुआ के छोटे भाई प्रवेश भाई भाई हो तो ऐसा जब से आजमगर की जमी पर दिनेस लाल यादो ने अपने पगधरे हैं तब से उनका छोटा भाई उनके साथ साथ उनके कदम दर कदम मिलाकर उन्हें हर तरह से कहीं से भी भाई को कोई संकट ना आ जाए इसका ध्यान बक्खु भी रखा हुआ है इ अधिती यादो का हर साल 29 अपरेल को जनम दिन होता है लेकिन आजमगर की इस चुनावी रैली में भाई को भाई ने अकेला नहीं छोड़ा अपने बेटी के जनम दिन पर प्रवेश लाल यादो नहीं पहुचे और अपने इंस्टाग्राम एकाउंट से ही उसे विश्किया फोन किया और उसके बड़े के उसे धेर सारी बधाई दी और ये वादा किया कि जब वो आजमगर से लोटेंगे तो उसका बड़े वो धूम धाम से बनाएंगे साथ ही उसके बड़े पापा यानि की दिनेस लाल यादो निरहुआ की तो अधिती जान है अब आप समझी सकत और दिनेस लाल यादो निरहुआ की वो सबसे जादा चहेती है वैसे मानना पड़ेगा प्रवेश लाल यादो अपने भाई के लिए जिस तरह का प्यार आज के समय में प्रवेश लाल यादो दिखाते हैं उतनी केर उतना प्यार शायद ही कहीं देखने को मिलता है लेकिन यहां ये कहना भी जरूरी है कि प्रवेश लाल यादों के साथ साथ दिनियस लाल यादों निरहुआ भी अपने छोटे भाई की हर पाहिसों का ख्याल रखते हैं तब ही तो निरहुआ ने अपने हर एक बड़े और छोटे डिसिजन में अपने भाई को हमेशा सर्वो परी रखा है और इसका अंदाजा शायत प्रवेश लाल यादों को बखू भी है हमारी यही दुआ है कि इन दोनों का प्यार इसी तरह बना रहे और इस प्यार पर कभी किसी की नजर ना लगे बोजबूरी जगत की होट और मसालेदा गौसिप के लिए हमें सब्स्राइब करना ना भुरिए